Hello Foodies, मैं हूँ किरण, Home Made Foodie में आपका स्वागत है।
आज मैं आपके लिए समोसे की रेसिपी लेकर आई हूँ। रेसिपी देखने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि रोज़ नई रेसिपी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं समोसे। समोसे बनाने के लिए मैंने मैदा लिया है, ये मैंने दो कटोरी के करीब मैदा लिया है और साथ ही इसमें डाल देंगे अजवाइन। ये एक चम्मच के करीब अजवाइन ली है, इसे इस तरीके से मसल कर डाल देंगे, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अब इसमें डाल देंगे 1 स्पून के करीब नमक, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मोन के लिए हम इसमें डालेंगे oil. Oil मैंने हाफ कटोरी के करीब लिया है, तो इसमें थोड़ा सा मैं oil बचा लूँगी, अगर मुझे ज़रूरत होगी तो मैं और इसमें oil डाल दूँगी। पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये इस तरीके से मिक्स कर लेना है oil के साथ, ये देखिए। और इस तरीके से मुट्ठी बांध कर देखनी है। ये मोयन मेरा जो है बिल्कुल परफेक्ट है, इसलिए मैं इसमें और मोयन नहीं डालूंगी। इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करती जाऊंगी और साथ ही इसका एक डो तैयार करना है। ये देखिए, बिल्कुल टाइट डो होना चाहिए, ज़्यादा लूज़ नहीं होना चाहिए। अब मैंने ये लिए हैं कुछ उबले हुए आलू स्टफिंग के लिए और कुछ प्याज मैंने बारीक काट लिया है, इसमें डाल देंगे। और साथ ही लिए हैं paneer के कुछ टुकड़े और मैंने साथ में लिए हरी मिर्च और कुछ लिए हैं टुकड़े काजू के। तो आप काजू ऑप्शनल है, अगर डालना चाहें तो डाल दीजिए, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। एक चम्मच नमक डाल दिया है, garam masala और हाफ स्पून के करीब मैंने लाल मिर्च पाउडर और ये डाला है मैंने धनिया पाउडर और साथ ही इसमें डाल देंगे आमचूर पाउडर। ये है सीक्रेट मसाला sambhar powder, इसे हम डाल देंगे और इसे हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसमें देखिए ये आलू जो है मैंने पूरी तरह से मैश नहीं किए हैं, ये देखिए इसमें टुकड़े से नज़र आने चाहिए, टेस्ट, अ, में अच्छे लगेंगे ये खाने में। देखिए अच्छे से मैश नहीं करना है इसको। तो अब ये आटा भी हमारा सेट हो चुका है, इसमें हम थोड़ा सा डो ले लेंगे। ये देखिए थोड़ा सा लेकर और बाकी डो को मैं अच्छे से कवर करके रख दूंगी ताकि वो सूखे नहीं। अब जो मैंने डो लिया है इसकी हम लोइयाँ बना लेंगे छोटी-छोटी, छोटे-छोटे टुकड़ों में, जैसे हम, अ, रोटी के लिए लेती हैं लोई, उस तरीके से लोइयाँ इसकी बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें सभी लोइयों को पहले तैयार कर लूँगी और इस तरह अब रोटी की तरह इसे हम बेल लेंगे। जो चपाती जो है वो ज़्यादा ना मोटी होनी चाहिए और ना ज़्यादा पतली होनी चाहिए, इस तरीके से इसे बेल लेना है। अब चाकू से इसको हम बीच में से कट कर देंगे। अब हम लेंगे पानी, पानी को हम इसके किनारों पर लगा देंगे। ये देखिए इस तरीके से पानी को हमें किनारों पे लगा देना है।
ये देखिए, इस तरीके से अब हमें इसे, इस लेयर को ऐसे उठा के रख देना है और दूसरी लेयर को इसके ऊपर रख देना है। ये देखिए, ये हमारा कोन तैयार हो गया है। ये देखिए, और साइड से इसे थोड़ा सा हमें हल्के हाथों से दबा देना है। अब ऊपर की लेयर की तरफ भी हमें इसमें आलू, पहले हम स्टफिंग इसमें भर देंगे। ये देखिए, और साथ ही मैंने इसमें ये पनीर का टुकड़ा लिया है, इसे भी इस, इसमें डाल देंगे। अब इसके ऊपर हम पानी लगाकर इसे इस तरीके से हम फोल्ड कर देंगे। ये देखिए, एक तरफ से हमें थोड़ा छोटा सा फोल्ड कर देना है और हल्का सा पानी लगाकर इसे चिपका देना है। ये देखिए, इस तरीके से इसे दबाकर बंद कर देना है। लीजिए, ये देखिए कितनी बढ़िया शेप बनी है। ये देखिए, बस इसे हल्के हाथों से दबा देना है ताकि हमारी स्टफिंग बाहर ना निकले। ये देखिए, अब एक मैं ये दूसरा समोसा भी आपको बनाकर एक बार और दिखा देती हूँ। पहले इसके पानी लगाएंगे इसके किनारों पर। अगर ये थोड़ा सा मैं इसको और थोड़ा सा बड़ा कर रही हूँ। ये देखिए, अब इसके किनारों पे पानी लगा देंगे। ये देखिए, अब एक साइड से हमें उठाकर इसे सेंटर में इस तरीके से कर देना है। एक कोन की तरह हमें इसे बनाना है। ये दूसरी लेयर को उठा के इसके ऊपर रख दिया है। ये देखिए, अब इसे हाथ में लेके स्टफिंग को हम इसमें डाल देंगे। आप कोई भी स्टफिंग इसमें भर सकते हो फ्रेंड्स। आजकल तो बहुत तरह के समोसे मिलने लगे हैं, नूडल्स भी भर सकते हैं, पास्ता भी भर सकते हैं इसमें, लेकिन मेन जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो हमारे ये हैं, मेन मसाले जो हैं यही डलते हैं। समोसा तो आलू का ही अच्छा लगता है। ये देखिए, अब पनीर का टुकड़ा भी मैंने डाल दिया है और इसके ऊपर पानी लगा देंगे। ये देखिए, अब इसे हम चिपका देंगे, इसे बंद कर देंगे अच्छी तरह से। लीजिए, हमारे समोसे इसी तरीके से मैं सभी समोसों को पहले तैयार कर लूँगी। और एक तरफ मैंने कढ़ाई भी रख दी है, उसमें oil गर्म हो चुका है और समोसे भी हमारे सभी तैयार हो चुके हैं। अब इन्हें हम फ्राई कर लेंगे।
सभी समोसों को मैं कढ़ाई में डाल दूँगी। ये देखिए, अब इसे पहले हम एक तरफ सिकने देंगे और धीमी आंच पर ही हमें इन्हें फ्राई करना है। बस हल्के से इन्हें सिकने दीजिए आराम से। जब एक तरफ से सिक जाए तो हम इनको पलट देंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम दोनों तरफ से फ्राई कर लेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें हम फ्राई करेंगे। ये देखिए, गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, बहुत क्रिस्पी समोसे हमारे बने हैं। ये देखिए, अब इन्हें हम निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, इन्हें घर में ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही बढ़िया समोसे बने हैं और बहुत ही बड़ी बढ़िया बनते हैं। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करना घर में। ये देखिए, इन्हें अब हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। लीजिए, अब हम प्लेटिंग कर लेते हैं। ये लीजिए, दोनों सॉसेस मैंने रख दी हैं। इसमें ग्रीन चटनी और रेड चटनी के साथ आप इन्हें एंजॉय कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी रेसिपी? अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर आपने अभी तक मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, जाकर ज़रूर चेक करें। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।